मिलकी वे गलेक्सी का नाम तो आप सबने सुना ही है ये हमारी अपनी अकाश गंगा है जिसमें हम रहते हैं पर क्या आप जानते हैं कि ब्रह्माहांड में कुछ अद्भुत और विचित्तर अकाश गंगाई मौजूद हैं जिनें देखकर एक बार तो आप सोच में जरूर पर जाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये रुमांचक सफर दोस्तों स्पेस की दुनिया जितनी अनोखी है इसकी बनावट उतनी ही पेचीता है ब्रम्हांड अपने आप में देरों रहस्यों को समेटे हुए है बैग्यानिकों ने बेहत शक्ती शाली हवल टेलसकोप के जरिए सुदूर अंतरिक्ष में एक अदबुत गलेक्सी की खोज की है असल में ये एक गलेक्सी नहीं है यहां पर कई गलेक्सियां आपस में भिड़ गई है इस जुन्ड में सबसे उपर मौजूद अकाश गंगा को UGC 1810 के नाम से जाना जाता है लेकिन दूसरी गलेक्सियों के मिलने के बाद इसे ARP 273 का नाम दिया गया है ये अकाश गंगा हमारी प्रिथवी से करीब 30 करोड लाइट इयर दूर है अभी तक मिली जानकारी के मताबिक वहां भेतरीन और तीवर गुरुतवा करशन का टकराव है और इसी वज़ा से गलेक्सियां आपस में टकरा रही है अलग-अलग गलेक्सियों के मिलने के कारण ही इसका अकार इस तरह का हो गया है पर वे ज्यानिकों का अनुमान है कि अगले कुछ अर्व सालों तक UGC 1810 सभी गलेक्सियों को अपने अंदर समेठ लेगा और इसका अकार भी बाकी गलेक्सियों जैसा हो जाएगा सोमब्रेरो गलेक्सियों जिसे M104 भी कहा जाता है सोमब्रेरो गलेक्सियों पृत्वी से दिखने वाली सबसे अलसमान्य अकाश गंगाओं में से एक है ये बहुत ही चमकदार अकाश गंगा है और ये सेंटर से थोड़ी उपर की और उठी हुई है इसलिए इसे देखकर ऐसा लगता है जैसे अंतरिक्षी में एक विशाल चमकदार टूपी हो इस अकाश गंगा की दूरी लगबग 2.8 लाइट येर्स है इसे गलेक्सियों का फलाव 50 यार लाइट येर्स तक है एक अनुमान के मताबिक इसका अकार 800 अरब सूरों के अकार के बराबर है एंटेना गलेक्सी ये गलेक्सी दिखने में भले ही एक है पर ये दो अलग-अलग अकाश गंगाएं हैं जिनें एंटेना गलेक्सी कहा जाता है किसी समय ये दोनों अलग-अलग हुआ करती थी लेकिन समय के साथ इन दोनों ने एक दूसरे को अपनी तरफ खीचना शुरू कर दिया इन दोनों के बीच का ये प्रोसेस लाखों साल पहले शुरू हुआ था और अब तक जारी है ये हमारी पृत्वी से साथे चार करोड लाइट इयर की दूरी पर है दोस्तो अब बारी आ गई है सबसे ज़्यादा चर्चा में रहने वाली अकाश गंगा की जिसका नाम है एंड्रो मेडा गलेक्सी एंड्रो मेडा को अभी तक की सबसे बड़ी गलेक्सी माना जाता है वेग्यानिक मानते हैं कि इस अकाश गंगा में एक खरब से भी ज़्यादा तारे हैं इसे मिलकी वे गलेक्सी की पडूसी गलेक्सी माना जाता है क्योंकि इसकी हमसे दूरी सिर्फ 25 लाक लाइट एर है एंड्रोमेडा एक विशाल अकाश गंगा है और इसके केंदर में एक बहुत बड़ा बलैक होल भी मौझूद है एंड्रोमेडा गलेक्सी 140 किलोमीटर प्रतिस सेकंड की रफतार से मिलकी वे गलेक्सी की और बढ़ रही है विज्यानिक मानते हैं कि आने वारे कुछ अर्व सालों में ये अकाश गंगाएं आपस में टकरा सकती है इस टकर का असर दो अर्व साल तक चलता रहेगा और धीरे धीरे ये दोनों गलेक्सियां मिलकर एक बन जाएंगी दोस्तो हमारी आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आप किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो हमें कॉमेंट करके जुरूर बताएं और ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जूरूर करें